Lovlina Borgohain Tokyo Olympic में महिलाओं के वेल्टरवेट 64-69 किग्रा वर्ग में अपने कांस्य पदक से संतुष्ट नहीं थी। उनका दावा था कि उन्होंने स्वर्ण के लिए लक्ष्य रखा था। तुर्की के बुसेनाज सुरमेनेली ने सर्वसम्मत निर्णय में बोरगोहेन को 5-0 से हराया। जैसा कि उसने अपने प्रभुत्व का दावा किया, सभी पाँच न्यायाधीशों ने तुर्की के मुक्केबाज के पक्ष में फैसला सुनाया। उसने कहा, इंदिनाई जब से मैंने बॉक्सिंग शुरू की है, मैंने हमेशा ओलंपिक में खेलने और यहाँ स्वर्ण जीतने का सपना देखा है। मैं, वह, हर काम और ट्रेनिंग करती थी। मुझे इस समय अच्छा लग रहा है कि ओलंपिक में एक पदक आया, लेकिन मेरी उम्मीदें पूरी नहीं हुई। मैंने बहुत सी चीजें सीखी, पहले मुझमें आत्मविश्वास नहीं था, लेकिन अब मेरे सामने ऐसा कुछ नहीं है। इस बीच पीएम नरेंद्र मोदी ने लवलीना बोरगोहेन को बधाई दी। उन्होंने कहा कि रिंग में 23 वर्षीय की उपलब्धि अन्य भारतीयों को प्रेरित करेगी। साथ ही केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर और केंद्रीय कानून और न्याय मंत्री किरेन रिजिजू ने बुधवार को टोक्यो ओलंपिक में भारत की मुक्केबाज लवलीना बोरगोहेन को कांस्य पदक पर बधाई दी। केंद्रीय खेल मंत्री ने कहा कि लवलीना बोरगोहेन ने जो हासिल किया है, उस पर भारत को बेहद गर्व है। इंदिनाई यात्रा अभी शुरू हुई है, इंदिनाई उन्होंने कहा। Besides Anurag Thakur, Kiren Rijiju also congratulated Borgohain. उन्होंने बधाई दी कि उन्होंने देश को गौरवान्वित किया है। अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर मंत्री ने कहा, इंदिनाई आपने अच्छा खेला। केंद्रीय मंत्री के अलावा कई अन्य राजनेताओं ने भी ओलंपिक पदक विजेता को बधाई देने के लिए अपने सोशल मीडिया हैंडल का सहारा लिया।